पाठ्य का सनरेखन अधिकांच तह पेच के बाई हाशिय से पाठ्य का सनरेखन किया जाता है। लेकिन हम पाठ्य का सनरेखन दाई और केंद्र में और पाठ्य को बाई वदाई और से बराबर सनरेखित कर सकते हैं। HTML में विशय सूची हम HTML में दो तरह की विशय सूचियों का प्रयोब करते हैं। व्यवस्थित सूची व अव्यवस्थित सूची व्यवस्थित सूची इस सूची को क्रमवार सूची भी कहा जाता है। यहां मदों को क्रमवार सूची में दिखने में सहायता करती है। हम क्रम बार सूची को एक, दो, तीन, एक, दो, तीन की रोमन शैली में या A, B, C इत्यादी के रूप में दर्शा सकते हैं. OL टाग एक कंटेनर टाग है. इसके समापन की आवशकता होती है. OL टाग की केवल एक विशेशता होती है और वहां है टाइप प्रकार. यह व्यवस्थित सूची के टाइप प्रकार को चुनने में सहाईता करता है. अव्यवस्थित सूची इस सूची को बुलिटट सूची भी कहा जाता है. इसका उपियोग मदों को बुलिट के रूप में दर्शाने के लिए किया जाता है. यह भी एक container tag है और इसके समापन की अवशक्ता होती है एक अव्यवस्थित सूची में तीन प्रकार की bullet को जोड़ा जा सकता है इस सूची की भी एक विशेश्टा है वह है type जो bullet के type प्रकार को चुनने में सहायता करता है सूची मद L I यह tag व्यवस्थित तथा अव्यवस्थित दोनू सूची में मदों को जोड़ने में सहायता करता है यह एक container tag नहीं है इसलिए चाहे हम इसे समाप्त नहीं करते तो भी हमारा प्रोग्राम चल सकता है